जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में साइंस में केमिस्ट्री के टॉप 50 क्वेश्चन इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इससे पहले मैंने इसके तेरह पार्ट अपलोड कर दिए हैं। यदि आप लोगों ने वीडियो को नहीं देखा है तो हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर उन वीडियो को देख सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। यदि वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहले बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास ही में आपके बेल आइकॉन होगा उसको भी दबा लें। इससे आने वाली नए वीडियो नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। यदि आप चाहें तो इन सभी क्वेश्चन के आंसर कमेंट करके भी बता सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन है, ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम क्या है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफी बार ये रेलवे की परीक्षा में पूछा भी जा चुका है। ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम है कैल्शियम हाइपोक्लोराइड। तो ए वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक सूत्र क्या है? तो ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक सूत्र होगा बी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, डाइक्लोरो डाइफ्लोरोमीथेन बाजार में किस नाम से पाया जाता है? सभी क्वेश्चन के आंसर कमेंट करके जरूर बताएं आप लोग। वीडियो को पसंद आने पर लाइक और शेयर जरूर करें आप लोग। ऑप्शन जो ए है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, सबसे शुद्ध कोयले का प्रकार कौन सा है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भैया मेरे, याद कर लीजिए आप लोग। सबसे शुद्ध कोयले का प्रकार कौन सा है, ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। ऑप्शन जो डी है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, कार्बन का शुद्धतम रूप कौन सा है? ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कार्बन का शुद्धतम रूप पूछ रहा है, हीरा। तो डी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा पदार्थ शुद्ध कार्बन से बना है? कौन सा पदार्थ शुद्ध कार्बन से बना है? सी वाला जो ऑप्शन है आपका ग्रेफाइट बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, कोयले के जलने से बनती है। तो कोयले के जलने से क्या बनती है? तो कोयले के जलने से बनती है कार्बन डाइऑक्साइड। तो बी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, कोयला डॉट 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 किस प्रक्रिया से बनता है? कोयला किस प्रक्रिया से बनता है, ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। ऑप्शन जो ए है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन वेरवादार अपरूप है? निम्नलिखित में से कौन वेरवादार अपररूप है? तो बी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कमेंट बॉक्स में ये जरूर बताएं कि आप लोगों ने इन 50 क्वेश्चन में कितने सही किए हैं और कितने गलत। क्वेश्चन है कार्बन एक, तो कार्बन क्या होता है? कार्बन एक अधातु होता है। तो बी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रेनाइट निम्नलिखित में से किस शैल में पाया जाता है? ग्रेनाइट निम्नलिखित में से किस शैल में पाया जाता है?
ग्रेनाइट <clears throat> ऑग्नेस सेल में पाया जाता है। बी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, एच टू ओ बाष्प श्वेत निर्जल सी यू एस ओ फोर को डॉट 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 कर देता है। नीला, तो बी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, आयोडीन की टिक्चर में क्या निहित होता है? आयोडीन की टिक्चर में क्या निहित होता है? ऑप्शन सी जो है आपका पोटेशियम आयोडाइड में आयोडीन का विलयन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सामान्य नमक का स्रोत है? सामान्य नमक का स्रोत है, ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। हेलाइट, बी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, बॉक्साइट किस धातु का अयस्क है? बॉक्साइट किस धातु का अयस्क होता है? तो बॉक्साइट एल्यूमिनियम धातु का अयस्क होता है। तो ए वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, कार्योलाइट किस धातु का अयस्क है? कार्योलाइट किस धातु का अयस्क है? तो कार्योलाइट एल्यूमिनियम का अयस्क है। डी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, टांका सोल्डर किसका मिश्रण होता है? टांका सोल्डर किसका मिश्रण होता है? तो टांका सोल्डर सीसा व टिन का मिश्रण होता है। अगला क्वेश्चन, तांबा और टिन की मिश्र धातु क्या कहलाती है? तो तांबा और टिन की मिश्र धातु क्या कहलाती है? तो तांबा और टिन की मिश्र धातु कांसा कहलाती है। सी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, किस मिश्र धातु का प्रयोग वायुयान के हिस्से बनाने में किया जाता है? वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें आप लोग। डी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, पीतल किसकी मिश्र धातु है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। पीतल तांबा व जस्ता की मिश्र धातु है। तो सी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। पदार्थ द्रव की अवस्था जहां निश्चित आकृति और निश्चित आयतन दोनों में वर्णित है, निम्नलिखित है। सी वाला जो ऑप्शन है आपका ठोस बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, निम्नलिखित में से कौन रासायनिक परिवर्तन है? कौन रासायनिक परिवर्तन है? ऑप्शन जो बी है आपका दूध से दही का बनना, तो बी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, शक्कर के घोल का तापमान बढ़ाने से शक्कर की विलेयता क्या होती है? शक्कर की विलेयता जो होती है वो बढ़ती है, तो बी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसमें नाइट्रोजन पाया जाता है? नाइट्रोजन किसमें पाया जाता है? ऑप्शन जो बी है आपका प्रोटीन में पाया जाता है, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए कौन सा तत्व आवश्यक होता है? नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए कौन सा तत्व आवश्यक होता है? नाइट्रोजन, ए वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, वह गुण जिसके कारण एक ही तत्व कई रूपों में पाया जाता है, ये क्या कहलाता है? सो गाइस ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है अपरूपता। बी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, पोटेशियम नाइट्रेट का उपयोग होता है, तो पोटेशियम नाइट्रेट का उपयोग किस लिए होता है? उर्वरक के लिए। तो सी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, जल की कठोरता किसकी उपस्थिति से होती है? जल की कठोरता किसकी उपस्थिति से होती है? क्वेश्चन पूछा जा रहा है मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट। तो ए वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, जल की अस्थायी कठोरता किसकी उपस्थिति के कारण होती है? जल की अस्थायी कठोरता किसकी उपस्थिति के कारण होती है? सी ए और एम जी बाइकार्बोनेट के। तो सी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, पानी के खारापन का कारण किसका घुलनशील लवण है? पानी के खारापन का कारण किसका घुलनशील लवण है? ऑप्शन सी जो है आपका सोडियम एवं कैल्शियम, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, ग्रीन विट्रियोल किसे कहते हैं? ग्रीन विट्रियोल किसे कहते हैं? ग्रीन विट्रियोल कहते हैं फेरस सल्फेट को। तो डी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शेयर ज्यादा से ज्यादा करें आप लोग। अगला क्वेश्चन, डायनामाइट का आविष्कार करने वाले स्वीडिश रासायनिक अभियंता एवं उद्योगपति का नाम क्या था? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन जो ए है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, Alfred Bernhard Nobel. Next question, निम्नलिखित में से किस कार्य में क्लोरीन का उपयोग नहीं होता है? किस कार्य में क्लोरीन का उपयोग नहीं होता है? रासायनिक उर्वरक में। तो डी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, मिट्टी के तेल के क्वथनांक को किस ताप परिसर द्वारा दर्शाया जाता है? मिट्टी के तेल के क्वथनांक को किस ताप परिसर परिसर द्वारा दर्शाया जाता है? ये दर्शाया जाता है 150 डिग्री सेल्सियस से माइनस तीन सौ डिग्री सेल्सियस पर। तो बी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तेल, पानी व गैस किसी कुएं में निम्न आरोही क्रम में विद्यमान रह सकते हैं।
ये विद्यमान रह सकते हैं पानी, तेल और गैस में। तो ए वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एक नाभिकीय ईंधन है? निम्न में से कौन सा एक नाभिकीय ईंधन है? ऑप्शन जो ए है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, थोरियम। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से पॉलीमर है। निम्नलिखित में से पॉलीमर है। सी वाला जो ऑप्शन है आपका स्टार्च बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, शुष्क बर्फ किससे तैयार की जाती है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। शुष्क बर्फ किससे तैयार की जाती है? कार्बन डाइऑक्साइड से। तो ए वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला हमारा क्वेश्चन है, कार्बन डाइऑक्साइड की प्रकृति कैसी होती है? कार्बन डाइऑक्साइड की प्रकृति कैसी होती है? खट्टा स्वाद। टी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। कार्बोरेंडम का प्रयोग निम्नलिखित किस रूप में किया जाता है? किस रूप में किया जाता है? ऑप्शन जो डी है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, कठोर वस्तु को काटने में। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। यूरिया में नाइट्रोजन होता है, कितने प्रतिशत होता है यूरिया में नाइट्रोजन? सैतालीस प्रतिशत। तो बी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, तंबाकू में विषैला पदार्थ होता है। तंबाकू में विषैला पदार्थ होता है निकोटीन। ये वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे भारी जल कहा जाता है? निम्नलिखित में से किसे भारी जल कहा जाता है? ड्यूटेरियम ऑक्साइड को भारी जल कहा जाता है। तो बी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, पीईएम किसका संक्षिप्त रूप है? पीईएम किसका संक्षिप्त रूप है? ऑप्शन सी जो है आपका प्रोटीन एनर्जी मालन्यूट्रिशन। तो सी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव द्वारा निर्मित प्रथम संश्लिष्ट रेशा था, कौन सा था? रेयॉन। तो बी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला हमारा question, radio carbon dating dot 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 की उम्र ज्ञात करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है। किसकी उम्र ज्ञात करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है? जीवाश्मों की। तो बी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला हमारा क्वेश्चन, लोहे पर जंग लगने से उसका जो भार होता है क्या होता है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफी बार ये रेलवे की परीक्षा में पूछा भी जा चुका है। ए वाला जो ऑप्शन है आपका बढ़ता है, लोहे पर जंग लगने लगने पर उसका जो भार होता है वो बढ़ता है। तो ए वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। लोहे पर जंग लगने पर तो हो चुका है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, रात में पेड़ के नीचे क्यों नहीं सोना चाहिए? क्या कारण है?
क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। पेड़ जो होते हैं रात में कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। तो ए वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जल का क्वथनांक अधिक होता है क्योंकि जल का क्वथनांक अधिक इसलिए होता है क्योंकि इसके अणु हाइड्रोजन आबंध से बंधे होते हैं। तो ए वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आज का हमारा सबसे लास्ट क्वेश्चन है, पीने के पानी में क्लोरीन मिलाई जाती है क्योंकि क्लोरीन युक्त पानी रोग के कीटाणुओं से मुक्त हो जाता है। तो बी वाला जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे हमारे रेलवे, एनटीपीसी और ग्रुप डी के लिए साइंस में केमिस्ट्री के टॉप 50 क्वेश्चन। और इससे पहले मैंने इसके करीब करीब तेरह पार्ट अपलोड कर दिए हैं। यदि आप लोगों ने वीडियो को नहीं देखा है तो हमारे चैनल की प्ले लिस्ट में जाकर उन वीडियो को देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास ही में आपके बेल आइकॉन होगा उसको भी दबा लें। इससे आने वाली नए वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।